Hello foodies, welcome to Rasoi ka swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। चैनल पे पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। आज आप लोगों को, जैसे कि आप लोगों को वीडियो में दिख रहा होगा कि मैं कुछ पाउडर्स दिखा रही हूँ, आप लोगों को डिस्प्ले हो रहे हैं, तो आज मैं इन्हीं पाउडर्स को किस तरीके से आप घर पे आसानी से बना सकते हैं वो मैं आपको शेयर करने जा रही हूँ, जो कि आपको बहुत महंगे बाज़ार में मिलते हैं और कई जगह पे तो ये ईज़िली अवेलेबल भी नहीं होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ये गार्लिक और अनियन ले लिया है, यानी लहसुन और प्याज ले लिया है, छील लिया है दोनों को। दोनों में से कुछ भी सड़ा गला हो तो वो आप हटा दीजिए। थोड़े बड़े पीसेस के अगर आपके लहसुन हो तो उनको आप चार पीसेस में कर दीजिए, जिससे कि जब आप उनको सुखाएँ तो वो जल्दी से सूख जाएँ। प्याज को भी बिल्कुल पतला पतला हमें स्लाइस कर लेना है और दोनों को अलग-अलग मैंने एक बड़ी सी पन्नी ले ली थी जिस पे मैं अक्सर अपने पापड़ चिप्स बनाती हूँ, उसी पे मैंने इसको फैला दिया था। और यहाँ पे नॉर्थ साइड में इस टाइम इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है कि चार दिन में, मतलब तीन दिन में तो बहुत अच्छे सूख गए थे, लेकिन मैंने एक दिन और अच्छी तरीके से उसको सुखा लिया था। तो इस मौसम में बहुत तेज़ धूप हो रही है, तो इस मौसम में आप अपने पाउडर्स बहुत अच्छे बना सकते हैं। इसी तरीके से हमने ये टमाटर ले लिया है। टमाटर को भी ऊपर के एजेस को काट करके रफली आप ऐसे ही चॉप कर लीजिए बड़े-बड़े पीसेस में। दो तरीके से आप कर सकते हैं, आप चाहें तो इस तरीके से भी कर सकते हैं और चाहे तो अंदर का जो पल्प है उसको हटा करके आपके केवल ऊपर की स्किन को भी आप कर सकते हैं, आ, मतलब ड्राई कर सकते हैं, सुखा सकते हैं। आप चाहें तो इसको, अगर आपके यहाँ धूप कम आती है तो एक मेथड और है कि आप इसको पिस लीजिए और पिसने के बाद इसको अच्छी तरीके से पका लीजिए। इतना पकाइए कि सारा मॉइस्चर इसका ख़त्म हो जाए और उसके बाद जिस तरह से आम पापड़ वगैरह बनाया जाता है उस तरीके से इसको फैला करके और फिर धूप दिखा दीजिए तो वो जल्दी से सूख जाएगा। इस मेरे यहाँ बहुत अच्छी धूप आती है तो मैंने इसको इसी तरीके से सुखाया है। इसी तरीके से आप और भी चीज़ें जिसका भी पाउडर आपको बनाना हो आप ले सकते हैं। जैसे मैंने ये हरी मिर्च ली है, इसको भी मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है और धोने के बाद इसको भी मैंने ऐसे ही लंबे में थोड़े बीच में से काट दिए थे, जो बड़ी थी मोटी थी उनको बीच में से काट दिया, कुछ को पीसेस में कट करके, और इन सबको मैंने तीन चार दिन के लिए अच्छी तरीके से धूप में सुखा दिया है। आप देख सकते हैं कि चार दिन के बाद हमारे ये लहसुन कितने अच्छे सूख गए हैं। चलिए अब इसका पाउडर बनाते हैं। पाउडर बनाने के लिए हम इसको मिक्सी जार में डाल देंगे और साथ ही में हम दो चम्मच इसमें कॉर्नफ्लावर का डाल देंगे। कॉर्नफ्लावर डालने से फ्रेंड्स एक तो ये आपका जो पाउडर है वो इजीली बन जाएगा, मतलब मिक्सी में इजीली पिसेगा, और दूसरा ये है कि इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो काफ़ी अच्छी बढ़ जाती है कॉर्नफ्लावर डालने से। तो हमने इसमें कॉर्नफ्लावर डाल दिया है और इसके बाद हम इसको पिस देंगे। इसी तरीके से हम अपने सारे पाउडर्स बनाएंगे। आप जब भी अपने सब्जियों को इस तरीके से अगर आप पाउडर फॉर्म में बनाना चाहते हैं तो धूप दिखाते टाइम आपको बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखना होगा कि आपके इसमें कोई भी सड़े गली चीज़ें ना हो, मतलब कोई बेकार टमाटर या हरी मिर्च या आपका लहसुन। इसी तरीके से आप अदरक को भी ले सकते हैं। अदरक को भी बिल्कुल छील करके साफ़ कर लीजिए और उसके बाद छोटे छोटे पीसेस करके जो सोंठ का पाउडर हमें मिलता है वो हम घर पे बना सकते हैं। बहुत सारी ऐसी जगहें होती हैं जहाँ पे ये सारे पाउडर, सोंठ का पाउडर तो मिल जाता है सब जगह, लेकिन onion powder, garlic powder और ख़ास तौर से टोमेटो का पाउडर यानी टमाटर का पाउडर बहुत कम जगहों पे मिलता है। और अगर हमें बाज़ार में मिलता भी है तो हमें नहीं पता है कि वो किस तरह से उसका प्रोसेस किया गया है, उसको बनाने का प्रोसेस किस तरीके का है। आप चाहें तो इस तरीके से छान भी सकते हैं और चाहें तो बिना छाने भी इसको आप स्टोर कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा फाइन पाउडर हमारा बन करके तैयार हो गया है। अब हम इसको एक ग्लास जार में रख देंगे। कोशिश करिएगा कि ये जितने भी पाउडर आप बना रहे हैं ये सारे आप ग्लास जार में ही रखें, क्योंकि ग्लास जार में थोड़ी शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाती है सारी चीज़ों की। ग्लास जार में रखते टाइम आप ध्यान रखिएगा कि आपका जो ग्लास जार है वो प्रॉपरली मतलब सूखा हुआ हो, उसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपके जो ये आपने इतनी मेहनत की है वो सब बेकार हो जाएगी, उसमें फंगस आ जाएगा। तो हम इस तरीके से हम इस जार में भर देंगे। और दूसरी बात ये भी कि आप सारी शीशियों पे मार्कर ज़रूर लगा दीजिएगा, नहीं तो आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे कि आप में कौन सा, क्योंकि अनियन और गार्लिक का पाउडर काफ़ी कुछ एक ही जैसा लगता है। प्याज भी आप देख सकते हैं हमारी कितनी अच्छी सूख गई है। इसका आप एक और काम कर सकते हैं कि इस तरीके से प्याज आप सुखा करके इसको अच्छी तरीके से ज़िपलॉक बैग में करके आप फ्रिज में रख सकते हैं। तो जब आप कभी बिरयानी वगैरह बना रहे हैं या आप कोई और आप सूखी सब्जी बना रहे हैं और आपको बहुत जल्दी है, तो आप ये प्याज थोड़ी सी निकालिए, एकदम मतलब सेकेंडों में ये लाल हो जाती है और बहुत कम तेल डालिएगा तभी ये लाल हो जाएगी, क्योंकि इतनी ड्राई होती है ये प्याज। इसमें भी हम इसी तरीके से कॉर्नफ्लावर डाल करके इसको बिल्कुल बारीक पीस लेंगे और इसके बाद इसको भी हम जार में रख देंगे। फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों ने इनमें से कौन-कौन सा पाउडर पहले ट्राई किया हुआ है और आपका कैसा रिज़ल्ट रहा और आपने क्या एक्सपीरियंस किया या आपका कैसा मेथड है। बहुत सारे लोगों का सबके अलग-अलग मेथड होते हैं, तो बिल्कुल जानना चाहूँगी कि मेरे जो व्यूअर्स हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, अगर वो भी ये बनाते हैं तो वो किस तरह से बनाते हैं। देखिए ये भी जार में हम डालेंगे, बस जार का ध्यान रखिएगा कि आपका जार सूखा हुआ हो। इसी तरीके से मैंने कसूरी मेथी को और धनिया को भी मैं अक्सर सुखा करके जो है रखती हूँ। ध्यान ये रखना है जो ग्रीन वाली चीज़ें होती हैं, एक मिर्ची को छोड़ करके, मतलब कि आप धनिया का अगर पाउडर बना रहे हैं या करी पत्ते का पाउडर बना रहे हैं या कसूरी मेथी बना रहे हैं तो उसको हमें फिर डायरेक्ट धूप में नहीं सुखाना होता है, नहीं तो वो काले पड़ जाते हैं। देखिए हमारे टमाटर और ये धनिया ये हरा मिर्च और आंवला, मैंने आंवला का भी बनाया था, लेकिन आंवला किस तरह से काटा ये मैंने नहीं दिखाया था, क्योंकि ये बहुत ही वही वैसी उसी तरीके से बिल्कुल किया था, बस बीज हटा करके इसको मैंने काट लिया था और सुखा दिया है। आंवला का और मिर्चे को मैं कॉर्नफ्लावर नहीं डालूंगी, टमाटर में मैं केवल एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डालूंगी, ज़्यादा कॉर्नफ्लावर इसमें नहीं डालेंगे, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। क्योंकि हमारे टमाटर बहुत लाल थे और बहुत अच्छे सूखे हुए थे, इसलिए इसका पाउडर बहुत अच्छा बन करके तैयार हुआ है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब मैंने मिर्ची और आंवले का पाउडर बना करके आप लोगों को नहीं दिखाया है फ्रेंड्स, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा था। और बिल्कुल इसी तरीके से हमने मिर्चे को और आंवले को भी पीस लिया है, बस दोनों में कॉर्नफ्लावर नहीं डाला है, क्योंकि आंवले को मैं, आंवले के पाउडर को सुबह में पानी के साथ लेती हूँ, तो इसीलिए उसमें कॉर्नफ्लावर बिल्कुल भी नहीं डाला है। और मिर्ची में भी आपको कॉर्नफ्लावर डालने की ज़रूरत नहीं है। ये जो मिर्ची का पाउडर बन करके तैयार होगा ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। आप बहुत सारी चटनी वगैरह में, या जब आप भेलपूरी वगैरह बना रहे हों, या आप पानी पूरी का बना रहे हों, कोई भी चीज़ पानी वगैरह बना रहे हो, तो उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, होप करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको बहुत यूज़फुल लगेगी, आप ट्राई करेंगे और हमें बताएंगे कि आपको ये रेसिपीज़ कैसी लगी। फिर मिलती हूँ ऐसी अच्छी इंटरेस्टिंग हेल्दी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.